हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं railway group D as well as NTPC exam date के बारे में। दोस्तों, group d और एनटीपीसी का एग्ज़ाम कब होगा, मेरी आप सभी लोगों से एक गुजारिश है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, ये किसी भी आरआरसी या आरआरबी द्वारा कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। जो लोग मेहनत कर रहे हैं और डेट का इंतज़ार कर रहे हैं, दोस्तों हिंदुस्तान टाइम्स, एनडीटीवी इंडिया, ये इतने बड़े-बड़े चैनल्स हैं, आप सभी को पता है, इतनी बड़ी-बड़ी फ्रेंचाइजी है, इनके द्वारा एक प्रिडिक्शन लगाया जाता है। दोस्तों प्रिडिक्शन भी लगाते हैं तो किसी बिहाफ पर लगाते हैं, ऐसे मन से तुक्के नहीं देते हैं। तो दोस्तों उन्हीं का एक आर्टिकल अपन अभी पढ़ेंगे और उसमें क्या-क्या दिया हुआ है और कब तक एग्ज़ाम हो सकती है वो पूरा डिस्कस करेंगे। और दोस्तों साथ ही साथ आज ईयर का एंडिंग डे है, तो आप सभी को एडवांसली हैप्पी न्यू ईयर, आपको, आपके फ्रेंड्स को, आपके पूरे परिवार को। दोस्तों अच्छे से एंजॉय करें और अपना खुद का ध्यान रखें। तो फटाफट अपन पहले अब ज़्यादा बात नहीं करते, ऑफिशियल साइट पर चलते हैं और वो पूरा आर्टिकल पढ़ते हैं। दोस्तों ये आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर एनडीटीवी इंडिया, आप सभी को पता है कितनी बड़ी फ्रेंचाइजी है। यहाँ पर एक आर्टिकल छापा गया है इनके द्वारा, आरआरबी एनटीपीसी और group d की परीक्षा मार्च में संभव, आरआरबी के अधिकारी ने दी अहम जानकारी। दोस्तों इन्हें भी आ, कोई जो अंदर की फैकल्टी रहती है या अंदर के मेंबर्स रहते हैं उनके द्वारा पता चलता है ये सब इन्फॉर्मेशन। अगर ये मन से छापने लग गए तो आप सभी को पता है कि आरआरबी इनके ऊपर क्लेम कर सकते हैं। नीचे देखते हैं अपन, हाँ दोस्तों यहाँ से न्यू दिल्ली रेलवे की एनटीपीसी, आरआरबी एनटीपीसी और group d की भर्ती परीक्षा में और देरी हो सकती है। एनटीपीसी और group d रेलवे की सबसे बड़ी भर्तियां हैं, जिसके तहत आ, कम से कम पैंतीस हज़ार और एक लाख पदों पर भर्तियां होनी है। रेलवे भर्ती बोर्ड, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने एनडीटीवी से बातचीत के करते हुए कहा, क्या कहा अपन पर देख लेते अब। रेलवे अभी परीक्षा कराने के लिए एजेंसी की नियुक्ति पर काम कर रहा है। एजेंसी की नियुक्ति अभी पूरी नहीं हो पाई है, लेकिन जल्द ही एजेंसी की नियुक्ति का काम पूरा हो जाएगा। दोस्तों आप सभी को पता है कि इतनी जो बड़ी एग्ज़ाम्स होती है उसका टेंडर रिलीज़ किया जाता है और कोई ना कोई एक बड़ी जो एजेंसी रहती है वो उसे गवर्न करती है, वो उसे परचेस करती है और वो एग्ज़ाम कंडक्ट उनके हिसाब से करवाती है। बट अभी ऐसी कोई सी भी एजेंसी या बॉडी रेलवे को नहीं मिल पाया है अप्रोप्रिएट, तो रेलवे उसे सर्च कर रही है, जैसा ही मिल जाएगा तो जो एग्ज़ाम डेट है, जो आपका सेंटर है और स्पेशली एससी एसटी के जो Candidates है, आप उन सभी को पता है कि उनको फ्री के ट्रेन पासेस मिलते हैं, तो वो भी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे।
और थोड़ा सा नीचे देख लेते हैं। नीचे लिखा है, अधिकारी ने कहा, अधिकारी से बात करते हुए क्या कहा उन्होंने, रेलवे भर्ती बोर्ड संभवतः मार्च में ये भर्ती आयोजित करेगा। दोस्तों हो सकता है कि मार्च के फर्स्ट वीक में या सेकेंड या थर्ड या फोर्थ वीक में, मार्च में आ, मार्च के मंथ में कभी भी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड वो आ सकता है। एनटीपीसी या group d में कौन सी परीक्षा पहले होगी यह तय नहीं हुआ है। हम दोनों परीक्षा साथ में ही आयोजित कर सकते हैं। ऐसे में उम्मीद है कि जनवरी या फरवरी में एनटीपीसी और group d परीक्षा की तारीख जारी कर दी जाएगी। दोस्तों देखिए, इन्होंने कहा है कि एनटीपीसी और group d की जो एग्ज़ाम है वो एक साथ ही कंडक्ट करवा सकते हैं। मीन्स कि थोड़ा सा पहले एनटीपीसी का इस वीक में कर दिया और जो group d का है वो नेक्स्ट वीक में कर दिया। ऐसा एक ही दिन कोई सी भी दोनों एग्ज़ाम क्लैश नहीं होगी, या आप एक एनटीपीसी दे या group d दे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। हो सकता है कि इस वीक में एनटीपीसी हो जाए या इस वीक में group d की हो जाए और नेक्स्ट वीक में एनटीपीसी की एग्ज़ाम हो जाए, ऐसा कुछ सिनेरियो देखने को मिल सकता है। और नीचे लिखा गया है इन्होंने कि बता दे कि रेलवे भर्ती बोर्ड एनटीपीसी के पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पदों पर भर्तियों के लिए अट्ठाईस फरवरी को नोटिफिकेशन जारी किया गया था। आप सभी को पता है अट्ठाईस फरवरी 2019 में जो एनटीपीसी का नोटिफिकेशन आया था, इन पदों पर एक करोड़ छब्बीस लाख तीस हज़ार आठ सौ पिचासी उम्मीदवारों ने आवेदन किया है। दोस्तों आप देख सकते हैं पैंतीस हज़ार वैकेंसीज है और जो कंपटीशन है, आप समझ सकते हैं एक सीट के लिए कितना सारा कंपटीशन है। एक करोड़ छब्बीस लाख तीस हज़ार आठ सौ पिचासी Candidates ने फॉर्म भरा है। नोटिफिकेशन में परीक्षा की संभवतः तारीख जून से सितंबर, आप सभी को पता है जो नोटिफिकेशन आया था उसमें कहा गया था कि जो एग्ज़ाम है वो जून या सितंबर मंथ में कराई जा सकती है। हालांकि बोर्ड ने 15 अक्टूबर को नोटिस, जो आरआरबी की साइड है उन्होंने 15 अक्टूबर को ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाल दिया था कि एग्ज़ाम डिलेड हो चुकी है, उसका रीज़न नहीं बताया था और बोले कि एग्ज़ाम जैसी ही होगी तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ, आ जाएगा आरआरबी पे। और नीचे देखते हैं आ, दोस्तों इसमें बाद में लिखा हुआ है, पहले अपन ने एनटीपीसी का देख लिया, अब group d का लिखा है। वही group d की बात करें तो रेलवे में अब तक की सबसे बड़ी भर्ती है। आप सभी को पता है कि group d की बहुत ज़्यादा भर्ती होती है, इससे ही ट्रैक मेंटेनर, पॉइंट्समैन, इन सभी की जो रिक्रूटमेंट है इसी से होता है। और इसके तहत एक लाख तीस हज़ार सात सौ उनसत्तर पदों पर रिक्रूट किया जाएगा। इस भर्ती का नोटिफिकेशन इस साल की शुरुआत में जारी कर दिया गया था। भर्ती के लिए एक करोड़ पंद्रह लाख सड़सठ हज़ार दो सौ अड़तालीस उम्मीदवारों ने आवेदन किया है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि एनटीपीसी एस कंपैरिजन एनटीपीसी को ज़्यादा जो वेटेज मिल रहा है सभी कैंडिडेट्स से, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत कट टू कट कंपटीशन रहने वाला है। जो भी कैंडिडेट्स इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, मेहनत करें जी जान लगा के दोस्तों करते रहिए। ये जो नोटिफिकेशन आएगा होपफुली जैसे ही आ, पहले किसी भी यूट्यूबर के पास कोई ऐसा नोटिफिकेशन नहीं आएगा कि नहीं ये एग्ज़ाम आ गई है। दोस्तों जो आपका जो ईमेल और एज वेल एज जो रजिस्टर्ड नंबर है, आपको सबसे पहले वहाँ पर मैसेज आएगा कि जो एग्ज़ाम्स हैं इस समय कंडक्ट करवाई जा रही है। तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, अपनी मेहनत जो करते रह, कर रहे हैं उसे करते रहे दोस्तों, कंटिन्यूटी ज़रूर रखें। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आएगा आरआरबी आरआरसी द्वारा, मैं official notification as soon as possible video बनाकर पब्लिश कर दूंगा। दोस्तों होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आए। दोस्तों एक जनरल इन्फॉर्मेशन थी, मुझे लगा आपको बताना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैंने पहले ही बता दिया कि दोस्तों ये कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। दोस्तों साथ ही साथ हैप्पी न्यू ईयर आप सभी लोगों को, अपना खुद का ध्यान रखें और अच्छे से एंजॉय करें न्यू ईयर। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आए। मैं ये नहीं कहूँगा चैनल को लाइक करो, कमेंट को ज़्यादा शेयर करो, बिल्कुल भी नहीं। दोस्तों चैनल स्पेशली आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए बनाया गया है, हेल्प प्रोवाइड करने के लिए बनाया गया है। अगर वो इन्फॉर्मेशन और हेल्प आपको मिल जाती है, आप तक प्रोवाइड हो जाती है, that is enough for me. तो friends once again thank you so so much. अपना खुद का ध्यान रखें, मेहनत करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।